तो वो कह रहा ना, कैलाश विजयवर्गीय है शायद उसका नाम, वो खुद चौकीदार बनने लायक है। ये तो लोकतंत्र की मेहरबानी है कि वो सांसद बन गया, वरना वो चप्रगार्ड बनने लायक भी नहीं है। आपने देखा उसने अपने बेटे को कैसे संस्कार दिए कि अधिकारियों को बैट से मारता है।
मिलेगी।
उनको खुद को पता नहीं है कि मैं पाँच साल बाद रहूंगा या नहीं रहूंगा, तो उसके कैसे विश्वास कर लोगे आप? उसका कैसे विश्वास करोगे? आज योगी जी मुख्यमंत्री हैं, कल अगर जनता ने उन्हें हरा दिया तो कौन मुख्यमंत्री दूसरा आ जाएगा, वो कहेगा मैं तो ना देता, मैंने क्या वादा करा। कौन जो है, जैसे मोदी कर रहा। bjp सरकार में, भारत सरकार में कौन सा ऐसा ज्ञानी बैठा है जो ऐसी योजना ला रहा है कि देश में किसी के समझ में नहीं आती, अंधभक्तों की समझ में आ जा। साल में हमारा बेचा, बेटा जो है वो रिटायर होकर घर आ जाएगा और बहत्तर साल का बुढ़ा देश का प्रधानमंत्री बना रहेगा। ये कौन से इतिहास में लिखा, संविधान में लिखा? को कहाँ से देंगे और किस संस्थान में देंगे? रेल बेच दी, बेल बेच दी, सेल बेच दी, सारे सरकारी संस्थान तो बेच दिए, तो नौकरी किस में देंगे? मोदी जी बताओ ना। हाँ, मोदी जी आए आज रात बारह बजे, वो चार आठ बजे उस पर टीवी पे, और कहें भाइयों बहनों आज रात बारह बजे के बाद एक नियम लागू होता है कि आज के बाद कोई विधायक या सांसद कोई भी पाँच साल के बाद दोबारा नहीं बनेगा। जिसको ए बी सी डी वित्त के बारे में ना पता हो वो वित्त मंत्री, जिसके खानदान से आज तक कोई सेना में ना गया हो वो रक्षा मंत्री। तो इस देश का दुर्भाग्य तो यही है। और हम
कैसा लगा जब अग्निपथ योजना सरकार लेकर के आई तो आपके मन में क्या चल रहा था, कैसी लगी योजना, इसके क्या फायदे क्या नुकसान?
देखिए, ये एक जो है जो हमसे बदला लिया जा रहा है, ये किसानों से बदला लिया जा रहा है। जिस तरीके से किसानों ने मोदी को तीनों कृषि कानून पर वापस बैकफुट पर लाए, कानून वापस कराए, तो अब ये उसका बदला हमारे बच्चों से ले रहा है। क्योंकि किसान हम, जवान हमारे बेटे, बताओ किसी राजनेता का बेटा फौज में हो, किसी ब्यूरोक्रेट का नेता, ने, बेटा फौज में हो, किसी उद्योगपति का बेटा फौज में हो, नहीं है ना। तो किसान और मजदूर के बेटे फौज में रहते हैं और उन्हीं को टारगेट किया जा रहा है।
इस योजना से तो काफी लाभ भी बताए जा रहे हैं ताऊ।
एक दो लाभ आप बता दें, मैं फिर बताऊंगा।
नहीं, लाभ तो ये बताए जा रहे हैं कि जब आएंगे तो अग्निवीर का उन्हें वो मिलेगा, अग्निवीर के नाम से जाने जाएंगे। दूसरा ये है कि एक मुश्त उन्हें जो है काफ़ी अच्छा खासा पैसा मिलेगा चार साल के रिटायर के बाद।
यही तो है कि यहाँ इस देश में जो मोदी कह दे वो सच, बाकी सब बेकार। अग्निवीर क्या है? हमारे पास तीन सेना है, थल सेना, वायु सेना और जल सेना।
हमारे पास बटालियन है, हमारे पास सेना का रैंक है, इनके पास क्या है? चार उन चार साल में उसके पास क्या है? कुछ नहीं, कोई सुविधा नहीं उसको।
हम्म।
और जो वो पैसे की बात करते हैं कि ग्यारह बारह लाख रुपया देंगे, उसमें से साढ़े पाँच लाख रुपया तो इन बच्चों की तनख्वाह में से काटा जाएगा, वो मिलेगा। ये बता नहीं रहे, पूरी योजना बताते नहीं हैं। फिर कहते हैं पच्चीस परसेंट आगे बढ़ेंगे, पिछहत्तर परसेंट घर जाएंगे। मैंने आपको किसान आंदोलन में भी बताया था, अगर आपको याद हो कि ये अडानी अंबानी का चौकीदार बनाना चाहता है हमारे बच्चों को, और ये ले आया, देख लो, हमने पहले ही बताया था, बना दिया ना बच्चों को चौकीदार।
हम्म। उनके नेता तो कह रहे हैं कि अगर वहाँ से रिटायर होके आएंगे तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय के बाहर सबसे ज़्यादा पहले फर्स्ट प्रेफर दिया जाएगा एज अ चौकीदार के तौर।
जौन सा वो कह रहा ना, कैलाश विजयवर्गीय है शायद उसका नाम, वो खुद चौकीदार बनने लायक है। ये तो लोकतंत्र की मेहरबानी है कि वो सांसद बन गया, वरना वो चप्रगार्ड बनने लायक भी नहीं है। आपने देखा उसने अपने बेटे को कैसे संस्कार दिए कि अधिकारियों को बैट से मारता है, देखा था आपने वो? तो ये संस्कार हैं उनके। और दूसरी चीज़, हमारा बेटा वहाँ चौकीदारी करेगा इसके उसमें, तो ये पहले ये बताएं कि जो हमारे संविधान में है कि जो हमारी सेना के जवान रिटायर होकर के आएंगे अड़तीस सैंतीस अड़तीस साल में, उनको नौकरी दी जाती है। तो इन्होंने आज तक कितने लोगों को नौकरी दी है बता दें? एक परसेंट लोगों को नौकरी नहीं दे पाए ये सेना के जवानों को, तो अग्निवीर को कहाँ से देंगे और किस संस्थान में देंगे?
हम्म।
रेल बेच दी, बेल बेच दी, सेल बेच दी, सारे सरकारी संस्थान तो बेच दिए,
हम्म। तो आपको कुछ इसमें फ़ायदा नज़र नहीं आ रहे हैं?
फायदा नहीं है। ये देश के युवाओं का भविष्य बर्बाद करना है।
नहीं, कह रहे हैं कि जब भी मौका मिलेगा युवाओं को तो हर साल जो है नए नए इसमें युवा जुड़ते जाएंगे, लोगों की अपॉर्चुनिटी और बढ़ती चली जाएगी, अच्छे अच्छे लोगों को आने को इसमें और मौका मिलेगा।
बिल्कुल, जब अग्निवीर बन सकते हैं वे चार साल में, तो भाई चार साल में नेतावीर कब बनाओगे बताओ ना।
हाँ।
हाँ, मोदी जी आए आज रात बारह बजे, वो चार आठ बजे उस पे टीवी पे, और कहें भाइयों बहनों आज रात बारह बजे के बाद एक नियम लागू होता है कि आज के बाद कोई विधायक या सांसद या मंत्री या राज्यपाल, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति कोई भी पाँच साल के बाद दोबारा नहीं बनेगा, उनको कोई पेंशन और कोई भत्ता नहीं मिलेगा।
हम्म।
कर दो।
तो पहले सरकार थी तो पहले भी तो ये सब चलता ही था।
पहले कौन सी सेना का जवान में चलता था?
नहीं, सेना का नहीं था, लेकिन ये तो जो सांसद और मंत्री विधायक की जो आप बात कर रहे हैं तो पहली सरकारों में भी रहा करता था, तो इस सरकार में क्यों?
देखिए, फिर आप कैसे कह सकते हो कि मेरी कमीज आपकी कमीज से सफ़ेद है? गलती आप कर रहे हो तो आपसे जवाब मांगा जाएगा, नहीं मांगा जाएगा?
इन बच्चों को राजनीति में भी तो जाने का मन कर सकता है। और जब वो चार साल के लिए जाएगा, पहले एक साल की ट्रेनिंग थी,
हम्म। अरे महाराष्ट्र की सरकार हो, हरियाणा की सरकार हो, तमाम सरकारें, राज्य सरकारें जो है कह रही हैं कि हम देंगे उनको, प्रेफर देंगे, चाहे पुलिस बल हो चाहे और भी तमाम जो संस्थाएं हैं उनमें उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी।
उनको खुद को पता नहीं है कि मैं पाँच साल बाद रहूंगा या नहीं रहूंगा, तो उसके कैसे विश्वास कर लोगे आप? उसका कैसे विश्वास करोगे? आज योगी जी मुख्यमंत्री हैं, कल अगर जनता ने उन्हें हरा दिया तो कौन मुख्यमंत्री दूसरा आ जाएगा, वो कहेगा मैं तो ना देता, मैंने क्या वादा करा, कौन जैसे मोदी कर रहा,
ये भी होगा एक पंगा।
बिल्कुल होगा। जब पिछली सरकारें भारतीय संविधान को बना करके गई हैं, संविधान के अनुसार भारत चल रहा है, सेना उसी के हिसाब से चल रही है, तो इन्होंने तो सारे संवैधानिक संस्थाओं को कैप्चर कर लिया।
हम्म हम्म।
आप पूछो मेरे से, जब भी मैं बताऊंगा कि पूरे बताओ कोई सी संस्थान, अगर एक भी संस्थान भारत के अंदर ऐसी हो जो मोदी ने कैप्चर ना कर लिया हो।
मतलब मोदी मोदी जो भी योजना लाए सिर्फ विरोधी करना है।
नहीं, विरोध नहीं करना है। देखिए, अच्छा एक चीज़ बताओ, नोटबंदी लाए अर्थशास्त्रियों की समझ में नहीं आए, जीएसटी आई व्यापारियों की समझ में नहीं आई, एनआरसी आई मुसलमानों की समझ में नहीं आई, किसान भी लाए किसानों की समझ में नहीं आए, अब ये अग्निपथ लाया युवाओं के समझ में नहीं आया। तो भाई बताओ भाई, इसमें bjp सरकार में, भारत सरकार में कौन सा ऐसा ज्ञानी बैठा है जो ऐसी योजना ला रहा है कि देश में किसी के समझ में नहीं आती, अंधभक्तों की समझ में आ जा।
लेकिन ताऊ लोग तो फॉर्म भर रहे हैं ना उसमें, अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ तो अच्छे खासे छात्रों ने उम्मीद से ज्यादा फॉर्म भर दिए।
हाँ। चलो भर लें दो, उन्हें भी पता चल जाएगा। हाथ कंगन को हारसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। चार साल में वो जाएगा, वापस आएगा, उनकी शादी तक नहीं होगी। ये लिख ले।
इससे चार साल में शादी का क्या कनेक्शन है?
हाँ,
शादी का क्या कनेक्शन है?
हर आदमी चाहे नेता हो, अभिनेता हो, राजनेता हो, कोई हो, चाहे चपरासी हो, चाहे गांव का गरीब आदमी हो, हर आदमी सोचता है कि मेरा दामाद ठीक से नौकरी करता हुआ मिले। हाँ, जब वहाँ नौकरी होगी नहीं, पता चार साल में यहीं आके चप्पल पिटेगा। ये सब चीज़ देखो, जब वो चार साल के अंदर अपना परिवार पाल सकता है तो ये नेता क्यों मैं यही तो कह रहा था, चौबीस साल में हमारा बेचा बेटा जो है वो रिटायर होकर घर आ जाएगा और बहत्तर साल का बुढ़ा देश का प्रधानमंत्री बना रहेगा।
हम्म।
ये कौन से इतिहास में लिखा, संविधान में लिखा है?
हाँ, तो आप खुश है कि हाँ?
अपने अपने मुंह पे ये हाथ नहीं फेरते हैं, बस जनता को दबाना है, युवाओं का, क्योंकि हमारे देश में युवाओं की फौज है, क्योंकि हमारा देश भयंकर बेरोजगारी से गुजर रहा है और उस बेरोजगारी से ध्यान भटकाओ। कैसे भटकाना है? इनको वहाँ अड़जा दो, क्योंकि अब इन्होंने ये उलझा दिया, एक अग्निवीर ला दिया और इसमें अड़जा दो, ये इसमें अड़जे रहेंगे, मुद्दा मिल गया।
तुमसे सवाल नहीं करेंगे।
हम्म तो आप
जिस जिस तरीके से कश्मीर पंडितों का मुद्दा था, वो बहुत बड़ा मुद्दा था, उसको दबाने के लिए अपने दो नेताओं से इन्होंने अनाप शनाप बयान दिवा दिए nupur sharma और एक और से। वो मुद्दा दब गया। nupur sharma का मुद्दा दबा नहीं तो इन्होंने तुरंत अग्निवीर का मुद्दा ला के धर दिया। अग्निवीर का मुद्दा जब भड़का पूरे देश के अंदर तो इन्होंने तुरंत महाराष्ट्र का मुद्दा उठा दिया। अभी तो आगे आगे और मुद्दे आएंगे। तो ये इन चीज़ों पे काम करते हैं, बाकी इनके पास कुछ नहीं है।
आपको समझ में आया अग्निपथ?
हैं?
आपको अग्निपथ योजना समझ में आई कि नहीं?
क्यों नहीं आती हमें? तभी तो हम बोल रहे हैं। जौन सा इनका समझदार बैठा हो, इसको बनाई हो, उसे हमारे सामने ले आना, हम बता देंगे उसे। अनपढ़ थोड़ा ही है हम, अनपढ़ ये नेता बन सकते हैं। आज आपको बताऊं मेरे देश का दुर्भाग्य क्या है। मेरे देश का दुर्भाग्य ये है कि <clears throat> अगर मैं एक स्कूल के अंदर, जो प्राइमरी स्कूल हो, मैं वहाँ जाऊँ कि भाई मुझे चपरासी की नौकरी करनी है, तो पता क्या कहेंगे, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है?
हम्म
मैं कहा भाई मेरी क्वालिफिकेशन तो कुछ नहीं है। बोले तो आप जो है यहाँ नौकरी करने के काबिल नहीं हैं। फिर कुछ दिन बाद अगर आप मुझे उत्तर प्रदेश का सीएम बना दो, मुझे अनपढ़ अंगूठा टेको, जो आदमी चपरासी की नौकरी करने के काबिल नहीं है उसे आप सीएम बना दो, तो फिर आप ही लोग मेरे गले में इतनी मालाएं डाल के इतने जयकारे बोलेंगे कि पड़ोसियों के भी कान बहरे हो जाएंगे। और फिर इस देश का दुर्भाग्य यही तो है, बिल्कुल होता है।
ऐसा होता है?
जिसने आज तक दुकान पे बैठ के कोई चीज़ ना बेची हो वो भारत का वाणिज्य मंत्री, जिसने आज तक शिक्षा में कुछ पढ़ के ना देखा हो अनपढ़ आदमी, वो भारत का शिक्षा मंत्री, जिसको एबीसीडी वित्त के बारे में ना पता हो वो वित्त मंत्री, जिसके खानदान से आज तक कोई सेना में ना गया हो वो रक्षा मंत्री। तो इस देश का दुर्भाग्य तो यही है। और हमारे वेदों में लिखा है कि अनपढ़ राजा अगर होगा तो देश का सर्वनाश होगा। ये है मेरे देश का दुर्भाग्य।
चलिए, तो ये रहे हरेंद्र ताऊ जी और इनसे हमने बातचीत करी अग्निपथ योजना को लेकर के। हालांकि इस वक्त जो है माहौल जो है तमाम तरह से जो बातचीत किया जा रहा है, जैसे महाराष्ट्र का मुद्दा चल रहा है, उसके बाद जो है तमाम मुद्दे हैं उस पर चर्चाएं चल रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अग्निपथ की जो योजनाएं हैं उससे भी लगातार अभी भी बात विचार किया जा रहा है। तो हम लोग जो है लोगों से राय लेने की कोशिश कर रहे हैं कि दरअसल इस योजना में क्या कुछ हो सकता है और क्या कुछ समझते हैं, मतलब जो भी योजना सरकार लेकर के आती है उसका विरोध क्यों शुरू हो जाता है। हमने सोचा क्यों नहीं इसी से बात विचार कर लिया जाए। और चूँकि हरेंद्र ताऊ हैं, बड़े नॉलेजेबल पर्सन हैं, सब कुछ जानते हैं, बार बार जवान किसान के जो है नारे जो लगते हैं हरेंद्र ताऊ के मुख से हमने कई बार सुना, तो हमने सोचा क्यों नहीं इनसे जानकारी ले लिया जाए। हालांकि इनकी राय रही, इनकी बातों को सुनकर समझकर क्या आपके समझ में आता है, अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जा करके जरूर पूछिएगा। हमें दीजिए इजाज़त, देखते रहिए ds4news। धन्यवाद।